नमस्कार स्वागते आपका न्यूस्वल इंडिया में आपके साथ मैं हूँ पारुल त्यागी शहर शहर डेंगू का कहल जी हाँ एक बाप फिर से देश के अनेक राजे डेंगू की चपीट में हैं उत्तर प्रदेश, खर्याना, पंजाब और दिल्ली समेत अनेक राजे में डेंगू से पिरित लोगों की संख्या अब लगातार बढ़ती जा रही है कुल मिला कर देश में हजारों लोग डेंगू की चपेट में हैं और अनेक काल की गाल में समा चुके हैं हालकि इस भयावेत राज़ी के बाद स्वासे भाग की नीद टूटी है लेकिन अभी भी इस विबारी की रोक थाम की कालकरम अनमने ठंक से चलाए जा रहे हैं ये दुर्भाके पूर्ण ही है कि अजादी के बाद आदी सदी बीच जाने के बाद भी जनता तडब तडब कर मरने को विपश है और सरकारी अमला अपनी असापलता का ठीक राएक दूसरे के सर पर फूर रहा है साल 2003 में डेंगू की तरीवता को देखते हुए इससे बचाव के तरीकों पर गमफीरता से विचार किया गया था और इसे अधी सूचित विमार्यों की श्रेड़ी में रखा गया था इसके बाद मानव अधिकार आयोगते भी जीवन रक्षा के बुनियादी हक को देखते हुए डेंगू के फैलाव को मानव अधिकारों का खनन माना लेकिन इसके बाद भी नतीजा थाक के तीन पात ही रहा है इस बार डेंगू ने अपने भयावे रूप में एक बाद फिर से हमारे सामने है और सरकार के सारे दावे और योजनाए बौनी साबित हो रही है इसलिए हमने हमें अपना खयाल खुद रखना है और खुद को सुरक्षित रखना है इसलिए आज हमारे साथ आपको बता दें, डॉक्टर एसके नंदा, CMSN Civil Hospital के वो जुड़ चुके हैं, जो डेंगू से जुड़ी तमाम जानकारी आपको देंगे, जिससे आप खुद को और अपने परिवार को सुरक्षित रख सकेंगे डॉक्टर एसके नंदा, आपका बहुत-बहुत स्वागत है, न्यूस वर्ल इंडिया पर डॉक्टर एसके नंदा, जिस तरहा से हम देख रहे हैं, उत्तप्रदेश हो, हर्याना हो, पंजाब हो, तवाम राज्ये ऐसे हैं, जहां पर डेंगू अपना काफी ज्यादा प्रकोब डेंगू का देखा जा सकता है, कह डेंगू का देखा जा सकता है, इससे किस तरहा से ब कि ये लिए इसको ज़र से सतम करने के लिए बचाओ करना होगा करना निए बच पर वो तसे की जनना चिम्शनें बचेकर बचते के लिए इसे पूरे आस्तीन के कपड़े और पूरे पहने ताकि मच्छर खुले पार्ट में एक काट ना सके खुले पार्ट कम रहेंगे तो कम काटेंगे दूसरी चीज़ है कि पानी अगर कई दिन तक भरा हुआ कहीं साफ पानी भी है साफ मारी पानी में भी ये मच्छर पनते हैं तो उस पानी को कई दिल तक इकठा ना होने दे एक चीज और है कि अगर रात में सोना है तो मच्छरदानी का यूज जरूर करें क्योंकि मच्छरों से बचाव रखा जा सकता सोते समय मच्छर नहीं काटेंगे तो बीमारी नहीं पैलेगी और बीमारी एक पो नहीं पैलेगे तो वहीं मच्छर बाकी लोगों को बीमारी भी नहीं पैला पाए है जहां तक हमारे सवाल हमारे हॉस्पिटल का सवाल है मेरा हॉस्पिटल डॉक्टर स्यमा पुशाद मुखर जी सिविल हॉस्पिटल लगनौ में स्थिभ है यहां पर जो पैसेंट्स आर है से पिछले हपत वो अब उनकी संख्या कम हुई है दीपावली के बाद से और जहां पर हमारे पास 35 और 30 मरीज तक प्रते दिन भरती हुआ हुआ गरते थी एक अपते पहले उनकी संख्या मात्र 6 रह गई है तो मुझे तो यह लग रहा है कि इन दिनों में इस दीपावली के बाद के सीजन म की संख्या कुछ घ्रती हुः करेती है मेरे हाउस्पिटल जी जी मरी जाते हैं उनकी में बीजा यहां पहले एंड symptoms की आती है यानिक काहटो डेस्ट और उनी kalo email वऑले जो पेंजा जाता है बिलकुल डॉक्टर ऐसके नंदार में यहाँ जाना चाहूंगी आ साथवेश्य को बच्चों किस तरह से बचा के रखना चाहिए देखी ये तो सभी को बचने की बात मैंने बताई कि दिल में बचना है मच्छूरों से तो पानी को इकटा ना होने दे ये बच्छर दिल में भी कठ्ट्टे है अब तो सीजन भी एसा आ गया है कोई ज्यादा घर्मी नहीं लगए और रात में जरूर मच्छरदानी का प्रयोग करें दिन में भी अगर उनको सुलाना है तो बच्चों के छोटी-छोटी मच्छदानिया आती हैं उनके अंदर ही सुलाएं तो बिल्कुल डॉक्टर यहां पर एक चीज और जाना चाहूंगे कि देखे आज कल बहुत हम देख र में थोड़ी सी समानता है यह कि फीवर आता है दोनों में और जीका वायरस में हलका हलका बुखार आता है जुकाम स्वर्दी के रच्छान होते हैं जहां तक की बात है जीका वायरस जो कानपूर में अभी खैला हुआ था इसकी रिपोर्ट आ रही थी हमारे यहां से मेरे हा के लिए और जो रिपोर्ट आ गई है उसकी उसमें कोई भी पाजिटिव निकला नहीं है जी बिल्कुल डॉक्टर एक चीज और पर जाना चाहूंगी मैं कि जिस तरह से हम देखते हैं यह डेंगू जो है बीते कई सालों से चला रहा है यह बिमारी अकसर यह मौनसून के ब पर भठय हम statute है बश्मासु को करता हैं है और देखें आपको यह शब्कू को मालूम है कि यह मच्छों से ही पैलता है मच्छों से बच करшейकार कर साता है ने फिर्फ पुर करते हैं छर्काव करके और बागी लोगों के बताट के पोश्टर चप़ खबागे दबत Home two car वाह- कि दिन में पुल आस्तिन के कपड़े पहने पूरी आस्तिन के और पुछ जानकारी साज़ा करने के लिए तो डॉक्टर एसके नंदा से विल हॉस्पिटर के सीमेस हैं जो भी हमारे साथ जुड़े हुए थे और डेंगु का प्रकोप जिस तरह से बढ़ रहा है उसको देखते हुए जो तमाम जानकारिया उन्होंने दी उम्मीद करती हूँ कि वो सभी जानकारिया आपके लिए बहुत जादा फायदेबंद होगी और जो कुछ भी उन्होंने बताया आपको जरूर उसे फॉलो करिए क्योंकि जिंगो का कहर अब भी दिन पर दिन बढ़त जा रहा है फिलाल के लिए इतना ही आप देखते रहिए न्यूस फॉली इंट्याव